भारत माता की मोई हमो अहम बाखी लोई रंगाली विहू आरो अहम्या नवो बोर्खोर खुवेश्या घ्यापोन करिलो मैं मा कामाख्या और मा काली के चरणों में प्रणाम करता हूँ मैं स्री हरी बंदीर स्री वासुदेव बंदीर बिलकेश्वर मंदीर और सीव मंदीर को भी सर जुका कर नमन करता हूँ मैं आप सभी को बोहाग विहू की हर दिख शुबकामनाई देता हूँ आज राम नव्मी का एकिहासिक आउसर भी है पांसो वर्सों के इंतजार के बाद आखेर भगवान राम अपने भव्य मंदिर में विराजमान हुए है और अभी कुछी मिनिटों के बाद प्रभु राम को सूर्य तिलक करके उनका जन्मोचव अयोध्या की पवित्र नगरे में राम मंदिर में मनाया जाएगा आज देश सद्यों के साधना के पीरियों के बनिदान के सिद्धी को सेलिप्रेट कर रहा है साथियों इतने बड़े संख्या में आपकी ये उपस्तिती ये जनसहलाब महान ब्रह्म पुत्र के विस्तार से कम नहीं है और मैं तो देख रहा हूँ ये पब्लिक मिटिंग तीन मंजिला है एक तो लाखो लोग मेरे सामने बैटे हैं दूसरे हज्जारों लोग उदर सामने उपर बैटे हैं और तीसरे सेंकडों लोग उपर बीट पर खड़े होकर के सभा सुन रहे हैं याने शायद पहली सभा होगी जो तीन मंजिला सभा हो रही है चार जुन को नतीजा क्या होने जा रहा है ये साप दिखाई दे रहा है दिखता है कि नहीं दिखता है चार जुन क्या होने वाला है ये आज पूरा देश देख रहा है और इसलिए लोग कहते हैं चार जुन चार सो पार चार जुन चार जुन जराब पुरी ताकत से आवा जाने चाहिए चार जुन चार जुन फिर एक बार फिर एक बार फिर एक बार शारी जुन शारी जुन आको ये बार साथियों 2014 में मोदी आपके बीच एक उमेद लेकर आया था 2019 में मोदी जब आया तो एक बिश्वास लेकर आया और 2024 में आज जब मोदी असम की धर्ति पर आया है मोदी गारंटी लेकर आया है मोदी की गारंटी यानि गारंटी पूरा होने की गारंटी अभी बोहाग विहू के दिन बीजेपी ने अपना संकल्प पत्र भी जारी किया है बीजेपी वो पार्टी है जो सबका साथ सबका विकास के मंत्र पर चलती है एंडिये सरकार की योजनों में कोई भेदभाव नहीं होता उनका लाब हर किसी को मिलता है अब एंडिये ने ठाना है कि देज के हर नागरिक तक पहुँचकर जिस सुविधा का वो पात्र है वो सुविधा उसे दी जाएगी अगरे पांच वर्सों में गरिबों के लिए तीन करोड और नए मकान बनाए जाएंगे और बिना भेदवाव सबको मिलेंगे अगले पांच वर्षों तक आपको मुप्त राशान ऐसे ही मिलता रहेगा बिना भेदवाव मिलता रहेगा आप मुझे बताईए NDA सरकार की योजनाओं में आपको कहीं पर भी भेदवाव का सामना करना पड़ा है बेदवाव का सामना करना पड़ा है साथियों अब बीजेपी ने अपने संकल्प पत्र में एक और बड़ी गोशना की है जिसका लाप देश के हर घर को होगा और वो भी बिना भेदवाव के होगा आप जानते हैं हर परिवार में आज कल दादा, दादी, पीता, माता सत्तर साल के उपर के लोग परिवार में होते हैं और उनको कोई भी तकलिप हो तो परिवार के संतानों पर बोज पड़ता है बेटे के सारे प्लान बिगड जाते हैं अगर पिता, दादा, माता को कोई बिमारी आ जाए अगर बेटी की शादी का प्लान बना दिया है और अचानक पता चले कि पीता को बहुत गंबीर बिमारी आई है माता को गंबीर बिमारी आई है तो बेटी की शादी का प्लान ही बिगड जाता है और इसलिए मोदी ने तै किया है कि आप जो मेरे भाई बहन है जो पतास साल के होंगे, चालिस साल के होंगे, तीस साल के होंगे, साड़ साल के होंगे अपने भुजूर्ग माबाप की सेवा करते हैं अब मोदी ने तै किया है, मोदी ने गारंटी दी है कि आपके परिवार में सत्तर साल की उपर के जितने भी भुजुर्ग हैं उनकी बिमारी उनके इलाज की चिंता ये आपका बेटा मोदी करेगा इन भुजुर्गों को आईश्मान योजना के तहट पांच लाख रुपे तक के मुप्त इलाज की सुविधा मिलेगी वो बुजुर्ग, गरीब हो, मद्दमबर के हो, गाम के हो, शहर के हो, सेलरी केटेगरी में आते हो, किसान परिवार के हो, या फिर उच्चवर के हो इसमें भी बिना भेद भाव, उनकी इलाज की चिंता मोदी करेगा, और उससे आपके पैसे बचेंगे आप अपनी योजना के हिसाब से अपने परिवार के सपनों को पूरा कर पाएंगे, इतना बड़ा काम ये मोदी करने वाला है मेरा भाषान आगे बढ़ाने से पहले, अब बारा बजने में कुछी पल बाकी है आयोध्या में और पुरे देश में प्रभु राम के जनमोच्व, प्रभु राम के स्वागत का बहुत बड़ा भियान चल रहा है, बहुत बड़ा उत्षव चल रहा है हम भी उससे जुड़ना चाहते हैं, बले हम अयोध्या नहीं पहुँच पाए हम यहां से प्रभु राम के जनमोच्व में जुड़ने के लिए, अभी कुछी पल में वहाँ पर सूर्य तिलक होने वाला है आप भी अपना मोबाइल फोन निकाल करके, उसकी फ्लेश लाइट चालू करके, हम भी प्रभु राम को प्रणाम करें उस सूर्य तिलक की तरह हम भी अपने मोबाइल का फ्लेश निकाल करके, फ्लेश चालू करके, सब लोग अपने मोबाइल का फ्लेश चालू करें सब लोग बले दिखाई नहीं देगा, लेकिन आप करें, प्रभु राम को सूर्य तिलक हो रहा है तब हमारे मोबाइल फौन से भी प्रभु राम को हम प्रणाब कर रहे हैं हम भी सूरी तिलक में हमारे मोबाइल के किरन भेज रहे हैं मेरे साथ बोलिए जय स्री राम जय स्री राम राम लक्ष्मन जान के जय बोलो हनमान के राम लक्ष्मन जान के राम लक्ष्पर जान की राम लक्ष्पर जान की राम अनक्ष्मर जान के जाए स्री राम जाए स्री राम जाए जाए स्री राम जाए जाए स्री राम जाए जाए स्री राम जाए जाए स्री राम प्रभु राम के जर्वोत सब को हम सबने यहां से उसमें सरीख होकर के आज जब सूर्य देवता स्वयाम प्रभु राम जी के जन्बदीन को मनाने के लिए अयोध्या की धर्ती पर किरण के रुपए उतर रहे है पूरे देश में एक नया माहोल है और ये प्रभु राम का बर्थडे 500 सी के बाद आया है जब वो अपने निज गर में बर्थडे मनाने का सवभागे मिला है बले प्रभु राम चंदुर के प्रभु राम चंदुर के सियावर राम चंदुर के सियावर राम अच्छन्र की साथियों बीजेपी ने आपके लिए और भी कई गोषणाय किये है आपका बिजली बिल जीरो आए इसके लिए कमदाम पर सोलर पैनल दिये जाएंगे और उसके कारान आपका बिजली का बिल जीरो हो जाएगा अरे बिजली का बिल तो जीरो होगा आने वाले दिनों में जब आप इलेक्टिक वेहिकल खरी देंगे स्कूटी हो, स्कूटर हो, गाड़ी हो तो सोलर वाली बिजली से उसका चार्जिंग भी होगा और आज ट्राविलिंग का जो खर्चा है ना, पैट्रोल डीजल का जो खर्चा है, वो भी जीरो हो जाएगा देश की करोड़ों बेहने आज स्वयम सहायता समू से जुड़ी है हमने लक्ष रखा है, तीन करोड़ बेहनों को लखपती दीदी बनाएंगे गाउं गाउं में हमारी बेहने ड्रोन पाइलट बनेगी इन फैसलों का बहुत बड़ा लाप हमारे आसाम के लोगों के यहां के गरीब, बन्चीत, दलीट, किसान, पीडीट और चाय बागान के मद्दूरों को होगा साथियों जब पिसानों की बात होती है तो यहां कोई खार भात को कैसे भूल सकता है यहां तो हर कोई जानता है खार खुआ असमीज इसलिए हमारी सरकार यहां के चावाल किसानों की खास चिंता करती है हमने खरीब की फसलों का MSP बढ़ाया है इससे यहां के लाखों किसानों को लाब हुआ है असम के किसानों को PM किसान सम्मान निदी के तहट 5400 करोड रुपे से जादा मिले हैं और अब BJP निश योजना को जारी रखने का एलान किया है यानि असम के किसानों को PM किसान सम्मान निदी का पैसा मिलता रहेगा और वो भी बिना बेदभाव मिलता रहेगा साथियों आज पूरे देश में मोदी की गारंटी चल रही है और नौर्थ इस्टों खुद ही मोदी की गारंटी का गवा है जिस नौर्थ इसको कॉंग्रेस ने सिरफ समस्याएं दी थी उसे BJP ने संभावनाव का स्रोध बना दिया है कॉंग्रेस ने अलगाववाद को खाद पानी दिया मोदी ने पुर्वत्तर को गले लगाने का काम किया मोदी ने शांती और सुरुच्छा के लिए प्रयास किये जो कॉंग्रेस के साट वर्सों में नहीं हुआ वो मोदी ने दस वर्सों में करके जिखाया क्योंकि मेरे लिए आपके सपने ये मेरा संकल्प है आपके सपने ये मेरा संकल्प है और इसलिए हर पल आपके नाम हर पल देश के नाम हर पल आपके सपनों के नाम और इसलिए 24 by 7 24 by 7 for 2047 साथ्यों मोदी ने ही अपने मुस्लिम बेहनों को तीन तलाक की टेंशन से मुक्ति दिलाई हमने तीन तलाक की कूप्रथा के खिलाब कानून बनाया इसका फाइदा ना सिर्फ मुस्लिम बेहनों को मिला बलकि उनके परिवार को मिला, पूरे परिवार को मिला, माता को मिला, पीता को मिला, भाई को मिला तीन तलाक की वज़े से मुस्लिम बेटियों के साथ उनके परिवार की भी जिन्द की तबाह हो रही थी इसका लाप असम की भी हमारी हज्जारों बेहनों को हुआ है साथियों असम का विकास इस बात का सबूत है कि जब नियत सही हो तो नतीजे भी सही आते है कॉंग्रेस पार्टी ने सियासी फायतों के लिए इस छेत्र को अपने में पंजे में फसा कर रखा था कॉंग्रेस के पंजे ने पुर्वोतर को इसलिए जकट रखाता ताकि उनके लिए ब्रस्टाचार और लूट के दरवाजे खुले रहे अब ये पंजाग खुल गया है तो असम में सब का साथ सब का विकास का मंत्र लागू हुआ है साथियों अभी कुछी दून पहले मैंने असम्में देश की बहुत बड़ी सेमी कंड़क्टर फैसिलिटी का सिलान्याद किया है इस सेमी कंड़क्टर एसमली और टेश फैसिलिटी पर 27,000 करोड रुपिय से जाद्य का निवेश किया जाएगा आने वाले समय में अकेले इस विजिनिर से इस खेत्र के हुआउं के लिए 15,000 से जादा रोजगार के अउसर बनेंगे आने वाले समय में पुरी दुनिया में असम को सेमी कंड़क्टर सेक्टर के एक बड़े हैप के रुपे पहचान मिलेगी ये शुरुवात आइकिहासिक है और प्रत्यासित है इन निवेश खेत्र के विकास को एक नई शक्ति देने वाला है नौर्थ इसके नवजवानों को भविश्के भारत के हर्थ सेक्टर में नए अवसरों से जोड़ा जाए मेरे लिए सबसे बड़ी प्राक्विक्ता है और ये अवसर लगातार इसी तरह से बढ़ते रहेंगे ये मोधी की गारंटी है साथ यो असम आज केवल दूसरे राज़ों की बराबर ही नहीं कर रहा असम भिकास के नए रिकॉर्ड बना रहा है जिस असम में सड़के नहीं होती थी वहाँ दस वर्ष में पतीस सो किलोमेटर नेशनल हाइवेज बने है बरांग, उदलगुरे, बारपेटा और कोकरा जार के लोगों के लिए अकेले इस चेत्र में ही करीब दो हजार करोड रुपी की सड़क परियोजना पर काम हो रहा है अज देश का सबसे बड़ा रिवर बीज भूपेन हजेरिका सेतू असम में है अज देश का सबसे लंबा बोगी बेर रेल रोल बेज असम में है अब गुहाटी में ही असम का अपना एम्स खोल चुका है इसके अलावा बारपेटा और कोकरा जार में भी मेडिकल कॉलेज खोले है असम में पांच जिलों में कैंसर अस्पिताल खोलने की योजना भी परकेजी से काम चल रहा है असम को छे नई इंजिनिरिंग कॉलेट की भी सोगात मिली है नॉर्थ इसकी उर्जा जरूरत को पुरा करने गले नब्य हजार करोर्पी की लागत से नॉर्थ इस्ट गेस ग्रेट को तयार किया जा रहा है हाल ही में पी-म उर्जा गंगा योजना के तहर बरावनी गुहाटी पाइपलाइन को देश को समध्वित किया गया है भाई यो बेनों ये केवल विकास के आकड़े नहीं है ये सबका प्रयास का उदारण है यहाँ कहा जाता है राइजे नख, जोका रिले नौई बोई यानि यदि सब लोग मिल कर काम करें तो कठीन से कठीन काम आसान हो जाता है अज हम आगे बढ़ रहा है आप लोगों के प्रयास है साथ कि यहां से मानस नेशनल पार्क और टाइगर रिजर्बू बहुत दूर नहीं है बीजेपी सरकार देश्ट में टाइगर्स के संख्या हमारे कालखन में बढ़ी है और वन छेतर का भी विस्तार हुआ है कुछ समय पहले ही मैं काजरंगा नेशनल पार्क गया था और मैं देश का पहला प्रदानमत्री तो जो वहां रात को रुका था असम सरकार के इस सक्ति की वज़े से अब राइनों का शिकार बीते दिनों की बात बन रहा है असम के यह बायो डायर फुस्टेटी यहां के बहुत बड़ी ताकत है बीजेपी ने अपने मैनिफेस्टों में संकल पर लिया है कि देश की हेरिटेज को ग्लोबल मैप पर ले जाएगी इसे ग्लोबल टुरियम के भी असम आने के संभावना बड़ेगी असम में बड़ता टुरिजम या रोजगार के भी ज़्यादा से ज़्यादा मोके लेकर के आएगा साथ हम विकात भी और विरासत के मत पर चल रहे हैं हम बार पेटा को बोईकुन धाम बना कर नमन करते हैं इसी धर्ती ने स्रिमत संकर देव और मादो देव जैसे संत दी है इसलिए आज अगर काशी में विश्वनात दाम का निर्माण होता है तो असम में कामाख्या कोरिडॉर की विराविकास भी किया जाता है बीजेपी सरकार की प्रयासों से असम के महान योद्धा लसित बॉर्फुकन की चार सो भी जैंती पूरे देश में मनाई और असम के गमोशा का ब्रान ने में सर तो खूद आपका मोदी है लेकिन भाई जो भेनो कॉंग्रेस को देश की विराशत इससे भी दिक्कत है मैं असम के स्थानी ये परंपराव को है कपड़ी पहन लेता हूँ तो कॉंग्रेस वाले मजाग उड़ाते है कॉंग्रेस को असम के लोगों की भावना हो की कोई परवा नहीं है साथ कि हमारे मुख मंतरी हमत अभीश्व सर्माजी असम के विकास के लिए इतनी महनत करते हैं कहां कॉंग्रेस का स्कोफी खत्मा हो गया है कॉंग्रेस को दिया आपका वोट केंद्रे में सरकार नहीं बनाएगा बीजेफु को दिया आपका वोट विख्सित भारत बनाएगा इस बार बार पेटा से फणी भुषन चोधरी जी को कोकरा जार से जोयनता बासुमतारी जी को और गोहाटी से बहन बीजुल कलिता मेधी जी को आपके वो रिकॉर्ड वोट से जिता रहा है साथ माई को वोटिंग के पिछले सारे रिकॉर्ड टुटेंगे ना हर बूद जीतेंगे ना गर-गर जाएंगे मद्दान को जगाएंगे सुबे सुबे मद्दान कराएंगे अच्छा मेरा एक और काम है वो भी करना है आप गर-गर जाना और गर-गर जाकर के कहना के हमारे मोदी जी आये थे और मोदी जी ने परिवार के सब को प्रणाम पहुचाया है मेरा प्रणाम पहुचा देंगे मेरा प्रणाम पहुचा देंगे मेरे साथ बोलिये भारत माता की भारत माता की जय स्री राम जय स्री राम जय जय स्री राम जय जय स्री राम बहुत बहुत धन्यवाद